थोड़ी सी आज थोड़ी सी काफ़ी भारी गिरावट है, जबकि निफ्टी आईटी ने कल ही हाई बनाया था। आज सुबह ऑब्वियसली एक एक्सक्यूज़ दिया गया accenture की ओवरनाइट न्यूज़, लेकिन यतिन से जानते हैं कि मार्केट से क्या फीडबैक मिल रहा है, क्यों IT stock आज इतना नीचे है। यतिन, गुड आफ्टरनून।
हाँ, गुड आफ्टरनून। और देखिए, आईटी इंडेक्स ने येस्टरडे एक ऑल टाइम हाई टच किया और आप जो पिछला क्वार्टर था जून 2014 उसके मुकाबले अभी देखें तो लगभग 30% आईटी इंडेक्स ऊपर है। प्रॉफिट टेकिंग कह सकते हैं, फेडरल रिजर्व के पहले की जो एडजस्टमेंट्स हैं, लॉन्ग अनवाइंडिंग है, वो आप कह सकते हैं। लेकिन अभी जो बाजार में आ, जो हलचल है, न्यूज़ फ्लो है, उसके हिसाब से अगर आप देखें तो accenture येस्टरडे ओवरनाइट लगभग 5% गिरा था, क्योंकि इन्होंने अपने जो सीनियर एग्जीक्यूटिव्स हैं और एम्प्लॉयज़ हैं इनके प्रमोशन को होल्ड कर दिया। कहीं ना कहीं ऐसा बाजार को सिग्नलिंग गया कि ये एक टफ पीरियड हो सकता है या कंपनी एक टाइप की प्रिपरेशन कर रही है आने वाले एक टर्बुलेंट टाइम के लिए। तो कहीं ना कहीं ये सिग्नलिंग की वजह से आप देखेंगे कि IT stocks में थोड़ी बहुत डाउनटिक है। सितंबर 26 को ऐसे भी accenture अपने रिजल्ट्स डिक्लेयर करेगा, तो देखना होगा कैसे कमेंट्री रहता है। हाल फिलहाल सिटी ने एल टी आई माइंडट्री के मैनेजमेंट के साथ बैठक की और जो एनालिस्ट मीट थी, जो, जो कॉन्वर्जेशन हुई वो ये हुई कि Q1 के मुकाबले Q2 में ऐसा कोई बड़ा चेंज ऑर्डरिंग में नहीं देखने को मिल रहा है। कस्टमर जो है कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन के प्रोजेक्ट ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं, आ, तो किसी प्रकार की बड़ी स्पेंडिंग या बड़े ऑर्डर में बल्कीनेस नहीं देखने को मिल रही है, कोई बड़े ग्रीन शूट्स नहीं देखने को मिल रहे हैं। आ, तो कहीं ना कहीं ये जो बाजार का एक अजम्पशन था कि एच टू के बाद चीज़ें सुधर जाएंगी, तो वैसा अभी सीनियर मैनेजमेंट से समझ नहीं रहा है। इनफैक्ट Q3 onwards L T I Mindtree को लगता है कि वेज हाइक का भी इंपैक्ट आ सकता है और कोशिश रहे, ये रहेगी कि वेज हाइक के इंपैक्ट के बावजूद मार्जिन को किस तरीके से मेंटेन किया जाए। तो इस accenture और एल टी आई माइंडट्री के कमेंट से भी आप थोड़ा बहुत एक नेगेटिव सेंटिमेंट बाजार में IT stocks पे देख रहे हैं।
थोड़ा सा मामला गड़बड़ दिख रहा है। इनफैक्ट आज सुबह में मैं हैप्पीएस्ट माइंड के मैनेजमेंट से भी बात कर रही थी। ऑफकोर्स मौका था कि उन्होंने चार साल लिस्टिंग के पूरे किए हैं, लेकिन सवाल जवाब इसी मामले पर हुआ कि accenture ने जो किया है उसके क्या मायने हैं। अब उस पर कंपनी ये कह रही थी कि देखिए accenture पहले दिसंबर में वो प्रमोशंस देती थी, which was absolutely mid year, third second third quarter के बिगिनिंग में, सेकंड क्वार्टर के बाद थर्ड क्वार्टर में आता हुआ आता था वो। अब कंपनी क्योंकि अगस्त में कर रही है, वो क्यू फोर तक वो पुश कर रही है। जून में अब आएगा, आई बेग योर पार्डन, जून में आएगा क्योंकि इनकी अगस्त क्लोजिंग है। आ, दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा है कि थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में ही ज़्यादातर आईटी कंपनियों में वो डिमांड ट्रेंड में रिकवरी आएगी, क्यू टू में उसका ज़्यादा कुछ रिफ्लेक्शन नहीं देखने को मिलेगा। इनफैक्ट प्राइसिंग को लेकर क्या इंडिकेशन है वो भी एक बार सुन लेते हैं, फिर इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
America has been having a, you know, high rate situation for the last one, two years. And वैसे भी, uh, the capital formation on IT spend has been a little muted. So both have gone hand in hand. And, uh, it's been actually, if you look at it, 16 to 18 months of, uh, our customers staying a little away from new fresh spends. But now with the capital rate cycle, you know, changing, um, with hopefully Uh, from a technology spend, you can't stay for that long away from new, fresh, new technology spend. ये दोनों साथ-साथ हो रहे हैं अभी। तो, uh, what we are expecting is a good Q3, Q4. Uh, obviously, things to change from Q2. This is what I would say from a, you know, uh, financial standpoint, uh, for a customer and for the industry as a whole.
तो ये इनफैक्ट, uh, कमेंट्री और जो यतिन भी कह रहे हैं कि देखिए थर्ड फोर्थ क्वार्टर तक ही वो रिवाइवल आता हुआ दिखाई देगा, उससे पहले नहीं, हैप्पीएस्ट माइंड भी मेंशन कर रहा है। टेक्निकली uh, जिस तरह की ये स्टॉक्स बिखरे हैं, uh, सुदीप, सबसे कमजोर कड़ी क्या दिख रही है, uh, चार्ट्स पर आपको, uh, आईटी पैक में?
हर्षदा जी, जो हिसाब से ओएफएसएस में आप अगर देखें कि जो हिसाब से एक बड़े मूव के बाद ये जो सेलिंग प्रेशर आया है, तो मुझे लग रहा है ये पिछले 5-6 दिन का जो अपमूव है वो एक ही साथ एनगल्फ का हो गया है यहाँ पे, और मुझे लग रहा है इसमें थोड़ा टाइम लगेगा अब एक रिवर्सल, अ, आने के लिए। तो यहाँ पे लोअर लेवल्स पे, अ, जो 10,700, 10,800 का जो जोन था जहाँ से ये रैली स्टार्ट हुई थी, मुझे लग रहा है एक बार ये जोन, अ, रिटेस्ट हो सकता है। तो इसमें, इसमें मुझे लग रहा है थोड़ी और गिरावट अभी बाकी है, अ, 10,700-800 तक की।
700-800 तक के लेवल्स ओएफएसएस में देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पर कमजोरी आगे बढ़ सकती है। निफ्टी आईटी बाय द वे इस समय 3.5% के नुकसान पर ट्रेड कर रहा है। ये आईटी काउंटर्स की।